नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त राजस्थान की बड़ी खबरें। राज्य सरकार की ओर से 18 जनवरी से कोचिंग सेंटर में ऑफलाइन क्लासेस शुरू करने की अनुमति देने के साथ ही कोचिंग सिटी कोटा में फिर से जीवंतता नजर आने लगी है। शहर के ऐसे इलाके जहां कोचिंग संचालित होती है, वहां हलचल शुरू हो गई है। कोचिंग संस्थानों के साथ साथ हॉस्टल्स में भी स्टूडेंट को स्वच्छ और सुरक्षित माहौल देने के लिए राज्य सरकार की गाइडलाइंस की पालना के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। गुरुवार को शहर की विभिन्न हॉस्टल एसोसिएशन के सदस्यों ने अपने अपने स्तर पर तैयारियों को लेकर बातचीत की और हर हॉस्टल में साफ सफाई से लेकर अन्य सभी जरूरी व्यवस्थाओं के लिए प्रयास शुरू कर दिए। अजमेर में घने कोहरे ने शुक्रवार को शहर को ढांपे रखा। कोहरे में पहाड़ व मकान नहीं दिख रहे। सुबह नौ बजे तक दृश्यता 110 मीटर से कम दृश्यता है। सड़कों पर चौपहिया और दोपहिया वाहन चालकों को लाइट जलानी पड़ी। ओस की बूंदों से बरसात का एहसास हो रहा है। न्यूनतम तापमान नीचे लुढ़क कर छह डिग्री पर पहुंच गया। तीन दिन में तापमान में आठ डिग्री की गिरावट हो चुकी है और अल सुबह पांच बजे अजमेर घने कोहरे में लिपटा रहा। कोहरे से जमीन और आसमान एक होते नजर आए। हवा के बर्फीले तेवर नश्तर चुभाते रहे। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा की नई टीम की पहली परीक्षा 28 जनवरी को 20 जिलों के 90 निकाय चुनाव में होगी। प्रदेश संगठन में नियुक्तियों की सूची जारी करने के साथ ही कांग्रेस इन नए पदाधिकारियों को फील्ड में सक्रिय करने की योजना बना चुकी है। नए पदाधिकारियों के लिए नई जिम्मेदारियां भी तय कर दी गई है। उपाध्यक्ष व महासचिवों को जिले का प्रभारी बनाकर भेजा जाएगा। जिला प्रभारियों की नियुक्ति के साथ ही कांग्रेस 90 निकायों के चुनावों के लिए ये प्रभारी जिलों में काम शुरू करेंगे। इन प्रभारियों की रिपोर्ट के आधार पर जल्द ही जिलाध्यक्षों की नियुक्तियां भी की जाएगी। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की वर्ष 2021 की मुख्य परीक्षाओं के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की सामान्य परीक्षा शुल्क के साथ अंतिम तिथि शुक्रवार है। अब तक 21 लाख से भी अधिक स्टूडेंट्स ने परीक्षा के लिए अपने स्कूल के माध्यम से आवेदन किया है। इन 21 लाख में से 11.50 लाख छात्रों ने दसवीं व समकक्ष परीक्षा, 10.50 लाख स्टूडेंट्स ने बारहवीं की समकक्ष परीक्षा के लिए आवेदन किया है। साल 2020 की बोर्ड परीक्षा के लिए 20.58 लाख छात्रों ने आवेदन किया था। कृषि विभाग की ओर से निरीक्षण के दौरान नियमों की पालना नहीं करते पाए जाने पर 190 कृषि आदान विक्रेताओं को कारण बताओ नोटिस जारी किए गए हैं और साथ ही अनियमितता मिलने पर 24 कृषि आदान विक्रेताओं के कृषि आदान बेचने पर रोक लगाई गई है। राज्य भर में कृषि आदान विक्रेताओं को सघन निरीक्षण अभियान चलाया गया, जिसमें विशेष रूप से दूरस्थ इलाकों में स्थित आदान विक्रय केंद्रों का निरीक्षण किया गया। अनियमितताएं पाए जाने पर 24 विक्रेताओं के कृषि आदान विक्रय करने पर रोक लगाई गई है।
राजस्थान के कोटा में गुरुवार रात मुकुंदरा के जंगल में तेज गति से आ रही यात्रा निजी बस असंतुलित होकर सड़क किनारे बनी खाई में गिर गई। हादसे में बस में सवार करीब आधा दर्जन लोगों को गंभीर चोटें आई। उन्हें पुलिस की मदद से कोटा और झालावाड़ अस्पताल में पहुंचाया गया। बस में सत्रह यात्री सवार थे। बस के खाई में गिरते ही यात्रियों के चीख पुकार मच गए। राजस्व आय में बढ़ोतरी के लिए सीतापुरा इंडस्ट्रियल क्षेत्र में खाली पड़ी ऑयल कंपनियों की जमीन के सदुपयोग के लिए प्लान बनाया जाना चाहिए। मुख्य सचिव सचिवालय में उद्योग एवं रीको के अधिकारियों के साथ चर्चा कर रहे थे। चर्चा में उद्योग विभाग के सचिव एवं रीको के प्रबंध निदेशक आशुतोष एटी पेडनेकर सहित विभिन्न विभागों के सचिवों ने वेबिनार के माध्यम से भाग लिया। पाली मारवाड़ गोड़वाड़ में इन दिनों नकली नोट गिरोह सक्रिय हो गया है। इस गिरोह के निशाने पर जिले के ग्रामीण इलाके हैं। गांव के भोली भाली जनता से ठगी कर ये गिरोह नकली नोट चलाने की फिराक में है। पाली जिले के जाडन व पीपलिया कला में पिछले दो दिनों से नकली नोट के दो मामले सामने आने के बाद पुलिस सतर्क हो गई है। वहीं आमजन व व्यापारियों को सचेत रखने को भी कहा जा रहा है। पुलिस अब इस गिरोह के सरगना तक पहुंचने का प्रयास कर रही है। अजमेर स्थित महर्षि दयानंद सरस्वती विश्वविद्यालय को स्थायी कुलपति तलाशने के लिए सर्च कमेटी की मंजूरी का इंतजार है। इसके बाद ऑनलाइन फॉर्म भरवाए जाएंगे। बीते साल 7 सितंबर को पूर्व कुलपति रामपाल सिंह सहित उसके दलाल रणजीत सिंह और कॉलेज प्रतिनिधि महिपाल को एसीबी ने दो दशमलव दो जीरो लाख रुपए सहित गिरफ्तार किया था। रामपाल को 9 दिसंबर को हाईकोर्ट से जमानत मिली और इसी दिन राज्यपाल कलराज मिश्र ने उसे बर्खास्त किया था। लिहाजा विश्वविद्यालय में कुलपति पद रिक्त हो गया। जयपुर में पुलिस ने कुख्यात गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई गैंग के 5 लाख के इनामी बदमाश को गिरफ्तार किया है। इनामी बदमाश रवि उर्फ भोला राजस्थान, पंजाब और हरियाणा में वांटेड चल रहा था। उसके खिलाफ 6 हत्याओं के अलावा लूट और मादक पदार्थ तथा हथियार तस्करी जैसे 50 से ज्यादा गंभीर मामले दर्ज हैं। पुलिस गिरफ्त में आए आरोपी रवि उर्फ भोला पर 5 लाख रुपए का इनाम घोषित है। राजस्थान के 90 निकायों में सदस्य पद के लिए 11 जनवरी को लोक सूचना जारी होने के साथ नामांकन पत्र भरने शुरू हो जाएंगे। 28 जनवरी को सुबह 8 से शाम 5 बजे तक मतदान होगा, जबकि मतगणना 31 जनवरी को सुबह से शुरू होगी। राज्य निर्वाचन आयोग ने चुनाव लड़ने के लिए नगर निगम सदस्य के लिए दो लाख पचास हजार, नगर परिषद सदस्य के लिए एक लाख पचास हजार और नगर पालिका सदस्य के लिए 1 लाख रुपए खर्चे की राशि निर्धारित की है। प्रचार के दौरान लाउडस्पीकर का प्रयोग रात 8 बजे से सुबह 8 बजे तक पूर्णतया प्रतिबंधित रहेगा। करीब 2 दशक से इंटरनेशनल क्रिकेट मैच को तरस रहे सन सिटी जोधपुर के खेल प्रेमियों के लिए अब इनकी उम्मीदें परवान चढ़ने लगी हैं। जोधपुर शहर के बरकतुल्ला खान स्टेडियम पर 16.5 करोड़ रुपए खर्च कर इसे इंटरनेशनल क्रिकेट मैच के मापदंडों के अनुरूप बनाया जा रहा है।
इसके तमाम विकास कार्य हो जाने पर बीसीसीआई की ओर से मान्यता मिलने के बाद जोधपुर शहर में इंटरनेशनल और आईपीएल क्रिकेट मैच का आयोजन किया जा सकेगा। करीब 20 वर्षों से जोधपुर के क्रिकेट प्रेमी शहर में इंटरनेशनल क्रिकेट मैच और आईपीएल मैच के आयोजनों को लेकर लगातार आंदोलन कर मांग कर रहे हैं। अलवर में तेरह लाख रुपए की रिश्वत मांगने और तीन लाख रुपए रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार डीएसपी सपात खान व कांस्टेबल असलम को गुरुवार को एसीबी कोर्ट अलवर में पेश किया। वहां से दोनों को चौदह दिन न्यायिक हिरासत में जेल भिजवा दिया गया। दोपहर बाद में डीएसपी व कांस्टेबल को एसीबी कोर्ट लाया गया। कोर्ट परिसर के अंदर डीएसपी व कांस्टेबल सामान्य तौर पर कटघरे से बाहर की ओर खड़े हो गए। इस पर जज ने उनको इशारा करते हुए कहा कि कटघरे में आ जाइए। इसके बाद डीएसपी व कांस्टेबल पूरी प्रक्रिया के दौरान कटघरे में ही नजर आए। अजमेर में गुरुवार को इलेक्ट्रिक रूट पर डेढ़ किलोमीटर लंबी डबल लेकर मालगाड़ी दौड़ी। DFCC western dedicated freight corridor योजना के पहले चरण के तहत हरियाणा के न्यू रेवाड़ी से अजमेर के न्यू किशनगढ़ मदार तक बने 306 किलोमीटर लंबे ट्रैक पर यह ट्रेन चलाई गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल कार्यक्रम के तहत हरी झंडी दिखाकर ट्रेन रवाना की। इसमें रेल मंत्री पीयूष गोयल, सीएम अशोक गहलोत और हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर भी शामिल हुए। प्रदेश भाजपा का शीर्ष नेतृत्व आज दिल्ली में राष्ट्रीय नेतृत्व के साथ हाई लेवल मंथन करने जा रहा है। तय कार्यक्रम के अनुसार प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया, नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया और उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ आज राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मिलेंगे और विभिन्न मसलों पर बातचीत करेंगे। पार्टी के सभी दिग्गजों के बीच होने जा रहा ये मंथन कई मायनों में महत्वपूर्ण माना जा रहा है, परंतु इस बार भी पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे का नाम इस बैठक से नदारद है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ। SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।